अस्सलाम वालेकुम क्लास। अब हम 2.2 स्टार्ट करेंगे आज की वीडियो में। 2.2 एक्सरसाइज में आपके रिड्यूस सिलेबस में आपने क्वेश्चन नंबर वन का पहला और चौथा पार्ट करना है। Exhibit A union B and A intersection B by by Venn diagrams. इससे पिछली वीडियो जो मैंने आपको आपको venn diagrams की रिकमेंड की है, पहले आपने लाजमी वो देखनी है। अगर आप वो venn diagrams वाली वीडियो जो मैंने रिकमेंड की है वो नहीं देखेंगे तो आपको ये भी ईजिली समझ नहीं आएगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने वो venn diagrams वाली वीडियो देखनी है जो मैं जिसका मैं लिंक आपको शेयर की है। इसके बाद आपने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन में आपने ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी को venn diagram से शो करना है। कब कंडीशन क्या है कि A is a subset of B, यानी ए जो है वो किसके अंदर लाई कर रहा है, बी के अंदर। तो पहला पार्ट करते हैं इसका। पहला पार्ट क्या है कि ए subset है बी का। venn diagrams के लिए आपने क्या करना होता है, एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाना होता है। ये रेक्टेंगुलर बॉक्स जो होता है वो यूनिवर्सल universal set you होता है। ए और बी दो sets लेने हैं। ए किसके अंदर है, बी के अंदर, तो बी बड़ा है, ये बी है और ए उसके अंदर है इस तरह से। तो ये बन गया A is a subset of B, यानी ए जो है वो किसके अंदर है, बी के अंदर। ठीक है, अब A is a subset of B बन गया है। इसके अंदर आपने ये दो पार्ट्स बताने हैं, शेड करने हैं, यूनियन और इंटरसेक्शन शेड करना है। तो यूनियन के लिए भी यही बॉक्स बना लें और एक और बॉक्स बना लें किसके लिए, इंटरसेक्शन के लिए। यही ए subset बी का universal set, ये आ गया बी और ये आ गया हमारे पास ए। ठीक है, अब पहला मैं यहाँ पे क्या बनाने लगी हूँ, ए यूनियन बी। यूनियन का मतलब क्या होता है, यूनियन का मतलब होता है सारे के सारे ए के एलिमेंट्स और सारे के सारे बी के एलिमेंट्स, यानी ये सारे एलिमेंट्स बी के भी और ए के भी। यूनियन में यही होता है कि हम सारे ए और सारे बी के इकट्ठे लिखते हैं, तो सारा ए और बी शेड हो गया। ठीक, आगे अब इस इसमें इस सेकंड venn diagram में क्या बनाने लगी हूँ, ए इंटरसेक्शन बी। इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, सेम, कॉमन, वो हिस्सा जो दोनों का एक जैसा है, इंटरसेक्शन। ठीक है, तो यही वो जगह है जहाँ पे बी भी है और ए भी है। बाहर वाले में तो ए नहीं है ना, तो वो सेम तो ना हुआ, तो दोनों कहाँ पे सेम है, सिर्फ और सिर्फ इस पोर्शन में। ठीक है, तो ए इंटरसेक्शन बी यहाँ पे मैंने शेड कर दिया। अब क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में क्या कह रहे हैं, क्वेश्चन नंबर टू में कह रहे हैं हमें कि show A difference B and B difference B A by Venn diagram, और कंडीशन क्या है कि A and B are overlapping sets. चलो क्वेश्चन नंबर टू करते हैं।
क्वेश्चन नंबर टू में हमने क्या शो करना है, ए डिफरेंस बी बताना है हमने, और दूसरा हमने क्या बताना है, बी डिफरेंस ए बताना है, ठीक है। और किस तरह की डायग्राम बनानी है, ए और बी ओवरलैपिंग बनाने हैं, ठीक। ए और बी क्या बनाने हैं, overlapping. A and B are overlapping. Overlapping का मतलब होता है दोनों का कोई ना कोई हिस्सा थोड़ा सा सेम आ रहा है, ठीक है। ओवरलैपिंग बनाना है। universal set, ये मैंने ए बना लिया और इनका थोड़ा सा हिस्सा सेम बना लिया बी, तो ये ओवरलैप हो रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर आ रहे हैं थोड़े से, इसे हम कहते हैं ओवरलैपिंग। दो डायग्राम सेम बनाऊंगी क्योंकि ए डिफरेंस बी भी बताना है और बी डिफरेंस ए भी बताना है। एक और बना लेती हूँ, universal set, ये सेट ए हो गया और इसी तरह से यहाँ पे सेट बी आ गया। सबसे पहले क्या बताना है, ए में से बी को निकाल देना है, A difference B, A difference B बताना है मैंने यहाँ पे, यानी ए में से बी को निकाल देना है। ए में से पूरे के पूरे बी को निकाल दें तो ये वाला हिस्सा बचता है। देखें ए में से पूरा बी निकाल देना है हमने, तो ये पोर्शन बचता है हमारे पास। ये वाला हिस्सा भी बी में चला गया क्योंकि ये बी है ना यहाँ पे पूरा, ये पूरा का पूरा बी निकाल दिया। अब अगले में क्या बताना है, बी डिफरेंस ए, बी में से ए को निकाल देना है, ये बी में से पूरा ए निकाल दिया, ये पूरा ए निकाल दिया तो ये वाला हिस्सा आ गया। तो ये हमारे पास venn diagram शेड होगी, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर टू के बाद हमने कौन सा क्वेश्चन करना है, हमने करना है क्वेश्चन नंबर फाइव का पहला और दूसरा part. Using the Venn diagram if necessary, find the single sets equal to the following. Venn diagram use करते हुए हमें बताना है कि एक कॉम्प्लीमेंट बेसिकली होता क्या है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में, क्वेश्चन नंबर फाइव में हमने क्या करना है, पहला पार्ट ए कॉम्प्लीमेंट बताना है, ठीक है। सिर्फ एक ही सेट बनेगा, ए ही है, इसमें कोई बी नहीं है। ये बना ली venn diagram, universal set और ये ए आ गया। ए कॉम्प्लीमेंट होता क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है यू डिफरेंस ए, यानी यू में से ए को निकाल देना है। इस पूरे के पूरे यू में से ए को निकाल दिया तो बाकी ये बचा सारा, तो इस सारे को हमने ऐसे शेड कर दिया, तो ये आ गया, ठीक है। ये फाइंड हो गया venn diagram से कि यू में से ए को निकाल दिया तो सारा का सारा ये पोर्शन बच गया। इसी का ही सेकंड पार्ट क्या बताना है हमने, इसी के ही सेकंड पार्ट में हमने बताना है ए इंटरसेक्शन universal set, ठीक है। ये universal set है और ये सेट ए है।
अच्छा, इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है? सेम हिस्सा, जो एक ही जिस, जिस, जिस हिस्से में ये दोनों इकट्ठे आ रहे हो। तो ये यूनिवर्सल और ए कहाँ पे इकट्ठे आ रहे हैं? सिर्फ इस जगह पे इकट्ठे हो रहे हैं। इस जगह पे यू भी है और ए भी है, तो ये पोर्शन आ गया इंटरसेक्शन का। ठीक है, इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स के हमने दोनों पार्ट करने हैं, ए और बी। तो मैं आपको पहला पार्ट कराऊंगी, दूसरा पार्ट आपने खुद करना है। क्या कह रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में? क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहे हैं कि venn diagram यूज करते हुए लेफ्ट साइड को राइट साइड के इक्वल प्रूफ करना है। ठीक है, venn diagram को यूज करते हुए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल लानी है, यानी जो फाइनल शेडिंग होगी वो फाइनल शेडिंग सेम होनी चाहिए दोनों की। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखते हैं यहाँ पे हम। क्या शो करना है कि ए डिफरेंस बी किसके इक्वल है, ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट के। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में अच्छा venn diagram universal set A और बी बनाने हैं, ए भी बनाना है बी भी। अब आपकी मर्जी है, ए और बी को डिसजॉइंट ले लो, ओवरलैपिंग ले लो, subset ले लो, आपकी मर्जी है। ओवरलैपिंग थोड़ा आसान होता है करना, तो ओवरलैपिंग ले लेते हैं। ए है ये और ये बी है। क्या करना है हमने, खैर लेफ्ट हैंड साइड कहती है ए डिफरेंस बी, यानी ए में से बी को निकाल देना है, तो ये वाला हिस्सा बचता है सारा हमारे पास। तो ए में से बी को निकाला तो ये वाला हिस्सा आ गया, ये लेफ्ट हैंड साइड है। ठीक है, अब हम करते हैं right hand side. Right hand side यहाँ कर रही हूँ मैं। राइट हैंड साइड में ए का इंटरसेक्शन लेना है बी कॉम्प्लीमेंट के साथ। अगर लेफ्ट साइड में ओवरलैपिंग लिया है तो राइट साइड में भी ओवरलैपिंग लेना होगा हमें। ये ए हो गया और ये आ गया हमारे पास बी। सबसे पहले बी कॉम्प्लीमेंट बताना है आपने। सबसे पहले क्या बताना है, बी कॉम्प्लीमेंट का आंसर। बी कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, यू माइनस बी, यानी इस पूरे यूनिवर्सल में से बी को निकाल देना है। पूरे यूनिवर्सल में से बी को निकाल देना है, तो मैं उसमें डॉटेड लगा रही हूँ। पूरे यूनिवर्सल में से बी को निकाल दिया तो बी को छोड़ के बाकी सारा हिस्सा आपका डॉटेड आ गया। ठीक है, तो ये क्या बन गया यहाँ पे, ये आप शो करोगे कि ये बी कॉम्प्लीमेंट जो है वो डॉटेड है।
बी, बी के अलावा बाकी सारा हिस्सा डॉटेड हो गया, ठीक है। अब ये जो आंसर आया है इसका इंटरसेक्शन लेना है किसके साथ, ए के साथ। ये जो आंसर आया है इसका इंटरसेक्शन किसके साथ लेना है, ए के साथ लेना है। अच्छा, तो ये डॉटेड वाला कहाँ पे ए के साथ मिल रहा है, सिर्फ इस जगह पे, सिर्फ ये जगह। डॉटेड वाला ए के साथ कहाँ पे मैच हो रहा है, सिर्फ ये पोर्शन। तो देखें जो फाइनल लाइंस आई हैं वो लाइंस और ये लेफ्ट साइड वाली लाइंस पोर्शन सेम है, तो इसका मतलब है लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल है। तो ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट वाला कौन सा पोर्शन है, ये वाला। तो देखो दोनों पोर्शन सेम है। सो हम ये कहेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है right hand side. Proved that A difference B equal है ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट। तो पहला पार्ट मैंने आपको करा दिया है, अब सेकंड पार्ट आप खुद ट्राई करेंगे। I hope everything will be clear to you now.